अगर हमारे पास दो सोल्यूशन मौजूद हो और इनके H पॉजिटिव आयंस की तादाद बराबर हो, तो क्या आपको लगता है कि इनकी एसिडिक ताकत या स्ट्रेंथ एक जैसी होगी? वैसे जिस सोल्यूशन में ये H पॉजिटिव आयंस हल हुए होंगे या डिसॉल्व हुए होंगे, इनकी एसिडिक ताकत या स्ट्रेंथ का इन्हिसार इस सोल्यूशन के वॉल्यूम पर भी होगा। और हम आज इस वीडियो में इसी मौजू पर बात करेंगे कि किसी भी सोल्यूशन की स्ट्रेंथ का इन्हिसार सोल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन पर किस तरह होता है या किस तरह सोल्यूशन की स्ट्रेंथ सोल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन पर मुनहसिर करती है। और कॉन्सेंट्रेशन से मुराद है दिए गए सोल्यूशन के वॉल्यूम या हजम में H पॉजिटिव आयंस की मिकदार। तो चलें एक मिसाल लेकर इस मौजू को शुरू करते हैं। पहले एक एसिडिक सोल्यूशन की मिसाल लेते हैं, इसके बाद बेसिक सोल्यूशन पर बात करेंगे। तो आपको याद होगा कि एसिडिक सोल्यूशन के पास H पॉजिटिव आयंस की तादाद ज्यादा होती है, लेकिन देखिए अगर मेरे पास मुख्तलिफ एसिडिक सोल्यूशन हो जिनके H पॉजिटिव आयंस की मिकदार बराबर हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ भी बराबर होगी। इसको समझने के लिए एक तजर्बा करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ मेरे पास पानी का एक गिलास है, पानी की एक बोतल है और पानी का एक टैंक मौजूद है। अब मैं इन सब में H पॉजिटिव आयंस की एक जैसी मिकदार शामिल करूंगी। तो मैं इस ग्लास में 100 H पॉजिटिव आयंस शामिल करूंगी और बोतल में भी 100 H पॉजिटिव आयंस और इस टैंक में भी 100 H पॉजिटिव आयंस शामिल कर दूंगी। अब शायद आप अंदाजा लगा सकें कि इन सब की एसिडिक स्ट्रेंथ एक दूसरे से मुख्तलिफ होगी। शायद आपके दिमाग में ये पहले से ही हो कि इस ग्लास की एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होगी, यानी कि इन तीनों में से सबसे ज्यादा एसिडिक होगा, जबकि इस टैंक में मौजूद सोल्यूशन इन तीनों में से सबसे कम एसिडिक होगा। तो चलिए आइए जरा इसे तफसील से देखते हैं। अच्छा, अब यहाँ मेरे पास 100 H पॉजिटिव आयंस मौजूद हैं, लेकिन इस पानी के गिलास में पानी का वॉल्यूम बहुत कम है, है ना? तो इस सोल्यूशन का वॉल्यूम बहुत कम है। तो मैं ये कह सकती हूँ कि H पॉजिटिव आयंस इस सोल्यूशन में सबसे ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है, यानी सबसे ज्यादा मरकूज है। तो ये वाला सोल्यूशन इनमें सबसे ज्यादा गाढ़ा या कॉन्सेंट्रेटेड है। अगर आप इसमें से थोड़ी सी मिकदार में एक सैंपल लें या इस सोल्यूशन को एक चम्मच में लें तो आपको इसमें बहुत सारे H पॉजिटिव आयंस मिलेंगे और यही वजह है कि ये सबसे ज्यादा एसिडिक होगा, यानी ये सबसे ज्यादा एसिडिक सोल्यूशन है। जबकि अगर आप इस सोल्यूशन को देखें तो इसके पास भी 100 पॉजिटिव आयंस मौजूद हैं, लेकिन ये आयंस एक बड़े वॉल्यूम में तकसीम किए गए हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सोल्यूशन थोड़ा सा डाइल्यूटेड है, या यूं कह लें कि ये इस सोल्यूशन के मुकाबले में कम कॉन्सेंट्रेटेड या कम गाढ़ा है। पानी की इस बोतल में मौजूद ये सोल्यूशन इस ग्लास के पानी के सोल्यूशन के मुकाबले में कम कॉन्सेंट्रेटेड है, तो ये इसलिए इसके मुकाबले में थोड़ा सा कम एसिडिक होगा। अब अगर आप इधर आए तो इसके पास H पॉजिटिव आयंस की मिकदार इतनी ही मौजूद है जितनी इनमें है, लेकिन ये आयंस एक बड़े वॉल्यूम में या बहुत ज्यादा वॉल्यूम में तकसीम किए गए हैं, तो ये बहुत ज्यादा डाइल्यूटेड सोल्यूशन है, या यूं कह लें कि इन सब में से सबसे कम कॉन्सेंट्रेटेड या सबसे कम गाढ़ा सोल्यूशन है। अब अगर आप इस सोल्यूशन का कोई सैंपल लें या इस सोल्यूशन को एक चम्मच में लें तो आपको इसमें बहुत कम मिकदार में H पॉजिटिव आयंस मिलेंगे और यही वजह है कि ये सबसे कम एसिडिक होगा। उम्मीद है आपको ये सारी बात समझ में आ गई होगी, लेकिन अगर नहीं आई तो कोई बात नहीं, आपको समझाने के लिए मेरे पास एक और तरीका है। देखिए, अगर आप एक चम्मच शक्कर को इस छोटे से पानी के ग्लास में शामिल करें तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि शक्कर का ये सोल्यूशन बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होगा और अगर आप इसे चखेंगे तो ये बहुत ज्यादा मीठा भी होगा। लेकिन अगर मैं यही शक्कर का एक चम्मच इस बोतल में शामिल करूं तो आपको अंदाजा होगा कि शक्कर का ये सोल्यूशन कम कॉन्सेंट्रेटेड होगा, ये इसके मुकाबले में डाइल्यूटेड होगा, है ना। और ये लाजमी तौर पर इस ग्लास के सोल्यूशन के मुकाबले में थोड़ा कम मीठा होगा। अब इसी तरह अगर मैं इसी शक्कर के एक चम्मच को पानी के इस टैंक में शामिल कर दूं तो आप मुझे फौरन से कहेंगे कि लाजमी तौर पर यह सोल्यूशन बहुत और बहुत ज्यादा डाइल्यूटेड होगा और ये इन सब से कम कॉन्सेंट्रेटेड होगा। और जब आप इसे चखेंगे तो ये भी मुमकिन है कि ये बिल्कुल भी मीठा ना हो। तो यहाँ हमने गौर किया कि शक्कर के इस सोल्यूशन में कॉन्सेंट्रेशन जितनी कम होगी इतना ही कम मीठा होगा और बिल्कुल इसी तरह से ये यहाँ भी हो रहा है। जितनी कम H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन है इतना ही कम ये सोल्यूशन एसिडिक है और जितनी ज्यादा H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन है इतना ही ज्यादा ये सोल्यूशन एसिडिक है। तो चलें अब H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन और सोल्यूशन की एसिडिक नेचर के आपस में ताल्लुक को लिख लेते हैं। तो हमने कहा कि अगर H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन ज्यादा है तो सोल्यूशन ज्यादा एसिडिक होगा और अगर H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन कम है तो सोल्यूशन भी कम एसिडिक होगा। तो अभी तक हमने ये पढ़ा कि किसी भी सोल्यूशन की एसिडिक स्ट्रेंथ सिर्फ सोल्यूशन में मौजूद H पॉजिटिव आयंस की तादाद या मिकदार पर ही मुनहसिर नहीं करती, बल्कि इसका इन्हिसार सोल्यूशन के वॉल्यूम पर भी होता है। इस सोल्यूशन के वॉल्यूम पर जिसमें ये H पॉजिटिव आयंस हल हुए होते हैं और ये रेशो H पॉजिटिव आयंस की कॉन्सेंट्रेशन कहलाता है। तो हमने देखा कि जब H पॉजिटिव आयंस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ती है, यानी जब ये रेशो बढ़ता है तो एसिडिक स्ट्रेंथ भी बढ़ती है, और जब H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन कम होती है, यानी ये रेशो कम होता है, तो एसिडिक स्ट्रेंथ भी कम हो जाती है और सोल्यूशन फिर कम एसिडिक हो जाता है। खैर, अभी आपको इस रेशो के बारे में फिक्र करने की जरूरत नहीं है, हम इसके बारे में तफसील से दूसरी वीडियो में बात करेंगे। अभी के लिए चले हम एक और मिसाल को लेते हैं और अंदाजा लगाते हैं कि हमें पिछली बातें अच्छी तरह समझ में आई भी हैं या नहीं। तो जनाब, यहाँ मेरे पास पानी के दो ग्लास मौजूद हैं और इनका वॉल्यूम बराबर है और मैंने इस पहले वाले में 100 H पॉजिटिव आयंस हल किए हैं और इस दूसरे वाले में 50 H पॉजिटिव आयंस हल किए हैं। तो जरा इस वीडियो को रोककर आप ये बता सकते हैं कि इन दोनों में से कौन सा सोल्यूशन ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होगा या कौन सा सोल्यूशन ज्यादा गाढ़ा होगा। तो इन दोनों सोल्यूशन का वॉल्यूम बराबर है, लेकिन इसकी H पॉजिटिव आयंस की तादाद ज्यादा है, जिसका मतलब ये हुआ कि ये सोल्यूशन ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है, इसके पास H पॉजिटिव आयंस की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है। इसलिए आप ये कह सकते हैं कि इसके मुकाबले में ये ज्यादा एसिडिक होगा। तो चलिए अब बेसिक सोल्यूशन के बारे में बात करते हैं। देखिए, इसमें भी यही वाला लॉजिक इस्तेमाल होता है, बस फर्क इतना है कि बेसिक सोल्यूशन के पास OH माइनस आयन की मिकदार ज्यादा होती है। तो बेसिक सोल्यूशन की ताकत या स्ट्रेंथ का इन्हसार सिर्फ OH माइनस आयन की मिकदार पर ही नहीं होता, बल्कि ये सोल्यूशन के वॉल्यूम पर भी मुनहसर करेगा। इस सोल्यूशन के वॉल्यूम पर जिसमें OH नेगेटिव आयन हल होंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि बेसिक सोल्यूशन की ताकत या स्ट्रेंथ का इन्हसार OH नेगेटिव आयंस की कॉन्सेंट्रेशन पर होगा। तो जब OH नेगेटिव आयंस की कंसंट्रेशन ज्यादा होगी तो सोल्यूशन भी ज्यादा बेसिक होगा, और जब OH नेगेटिव आयंस की कंसंट्रेशन कम होगी तो सोल्यूशन भी कम बेसिक होगा। तो चलिए इसका कोई सवाल हल करके देखते हैं कि हमें ये बात समझ में आई है या नहीं। इस सवाल में कहा गया है कि एक बेसिक सोल्यूशन एक रिएक्शन के बाद मजीद बेसिक हो जाता है, और हमसे कहा गया है कि इस सोल्यूशन में मौजूद OH नेगेटिव आयंस की कंसंट्रेशन पर कुछ तबसरा करें। तो अब मैं चाहूंगी कि आप इस वीडियो को रोक कर खुद इस सवाल का जवाब दें। तो यहाँ इस सवाल में कहा गया है कि मेरे पास एक बेसिक सोल्यूशन है, जिसका मतलब ये हुआ कि इसके पास पहले से ही OH नेगेटिव आयंस मौजूद हैं। तो देखिए, हमें मालूम है कि बेसिक सोल्यूशन की स्ट्रेंथ OH नेगेटिव आयंस की कॉन्सेंट्रेशन से मुतनासिब है या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जितनी ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन होगी उतना ही ज्यादा सोल्यूशन बेसिक होगा, है ना। तो यहाँ हमारा सोल्यूशन मजीद बेसिक हो रहा है, जिसका मतलब ये हुआ कि इसकी OH नेगेटिव आयंस की कंसंट्रेशन भी लाजमी तौर पर बढ़ रही है। ये OH नेगेटिव आयंस यहाँ ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होने चाहिए, तभी जाकर तो ये सोल्यूशन मजीद बेसिक होगा। चले अब एक आखिरी सवाल हल करते हैं। तो इस सवाल में कहा गया है कि एक एसिडिक सोल्यूशन है जिसमें H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन कम हो रही है। अब आगे हमसे कहा गया है कि इस सोल्यूशन की स्ट्रेंथ पर कुछ तबसरा करें। तो यहाँ मुझे दिया गया है कि H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन कम हो रही है, और हमने पहले पढ़ा था कि H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन सोल्यूशन की एसिडिक स्ट्रेंथ को वाज़ेह करती है, यानी कि H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन जितनी ज्यादा होगी इतना ही ज्यादा सोल्यूशन एसिडिक होगा, और जितनी कम H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन होगी इतना ही कम सोल्यूशन एसिडिक होगा, है ना। तो चूंकि यहाँ H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन कम हो रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि सोल्यूशन भी कम एसिडिक हो रहा है। तो सोल्यूशन कम एसिडिक हो रहा है या कह लें कि सोल्यूशन की एसिडिक स्ट्रेंथ कम हो रही है। तो यही इस सवाल का जवाब भी होगा।